नीतीश कुमार है, नीतीश कुमार मुर्दाबाद।
क्या लग रहा है आपको टारगेट किया जा रहा है?
टारगेट किया जा रहा है, हत्या करने की साजिश थी।
मर्डर कराने की तैयारी किया जा रहा है।
ये तो हम लोग ग्रामीण दौड़ते हुए आए हैं, ये तो हत्या हो जाता है हमारे सांसद जी का। बिना मजिस्ट्रेट का उतार दिए गाड़ी से और रोक दिए बीच रोड पे, एनएच रोड पे इक्यासी पर।
नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण की वोटिंग कल होनी है, यानी शुक्रवार को होनी है। पूर्णिया जो हॉट सीट बनी हुई है, यहां पर भी वोटिंग शुक्रवार को ही होनी है। लेकिन इससे एक दिन पहले यानी आज गुरुवार को Bima Bharti और pappu yadav मुश्किल में फंस गए हैं। Bima Bharti के बारे में आपने सुना कि उनके पीए को अरेस्ट किया गया है, दो लाख दस लाख रुपए कैश बरामद किए गए हैं उनके पास से। तो जहां एक तरफ Bima Bharti मुश्किल में फंसी हुई हैं, दूसरी तरफ pappu yadav भी मुश्किल में फंस गए हैं। उनके पास तो कैश मिला है Bima Bharti के पीए के पास, लेकिन pappu yadav प्रचार करते ही पकड़ा गए हैं। हालांकि pappu yadav कटिहार में प्रशासन पर गंभीर आरोप लगाया है उन्होंने उन्होंने प्रशासन पर रोकने का आरोप लगाया है। इसके साथ वो प्रशासन के खिलाफ सड़क पर धरना प्रदर्शन पर बैठ गए हैं। उन्होंने सदर डीएसपी पर हत्या के लिए साजिश का गंभीर आरोप लगाया है। बता दें कि कटिहार के कोढ़ा विधानसभा के दिघरी गांव में pappu yadav चुनाव प्रचार के लिए पहुंचे थे। इस दौरान pappu yadav को बेवजह रोकने का आरोप लगा है। हालांकि प्रशासन का कहना है कि pappu yadav आचार संहिता का पालन नहीं करते हुए चुनाव प्रचार कर रहे थे। इस मामले पर pappu yadav का कहना है कि वह अपने समर्थकों के साथ मिलने पहुंचे थे। इस दौरान प्रशासन ने उनके साथ गलत बर्ताव किया है, जिस कारण वह दिघरी चौक पर सड़क पर बैठकर प्रदर्शन कर रहे हैं। pappu yadav ने सदर डीएसपी अभिजीत सिंह पर साजिश कर हत्या करने का गंभीर आरोप लगाया है। फिलहाल प्रदर्शन जारी है और समर्थकों का हुजूम भी है वहीं पर। जिला प्रशासन के आला अधिकारी भी मौके पर पहुंचे हैं। आप खुद देखिए वीडियो में क्या कुछ है वहां का नजारा और pappu yadav क्या कुछ कह रहे हैं, सुनिए।
वही तो मैं कह रहा हूँ, कहता नीचे उतरो। हमने कहा कैंडिडेट है सर, गाड़ी हमारे साथ चल रही है, आप गोगो क्यों जाओगे? गोगो क्यों जाओगे? सारा कैंडिडेट गोगो घूम रहा है, हम गोवा नहीं जाएंगे तो कहाँ जाएंगे?
हमारे नेताजी अकेले जा रहे थे, न कोई मजिस्ट्रेट डायरेक्ट बोलता है उतरिए, हत्या करने के लिए साजिश रचा जा रहा था। ये डीएसपी साहब
शायद ये इनको लाया ही गया था यहाँ, इनकी पोस्टिंग हुई थी कास्टिज्म की, और इन्होंने बहुत जात पात जात कास्टिज्म की प्रकाष्ठा पर ये
क्या लग रहा है आपको टारगेट किया जा रहा है?
टारगेट किया जा रहा है, हत्या करने की साजिश थी।
मर्डर कराने की तैयारी किया जा रहा है।
ये तो हम लोग ग्रामीण दौड़ते हुए आए हैं, ये तो हत्या हो जाता है हमारे सांसद जी का।
बिना मजिस्ट्रेट का उतार दिए गाड़ी से और रोक दिए बीच रोड पे, एनएच रोड पे इक्यासी पर, बिना कोई मजिस्ट्रेट का। ये डीएसपी अभिजीत सिंह जी हमारे सांसद जी को, गरीबों का मसीहा को बीच रोड पे उतार दिया
मीडिया कर्मी सर, हम लोग ना अब सांसद जी के।
हमको परमिशन है कि नहीं?
और हत्या कर दिया।
ऑर्डर कानून संविधान कहता है कि नहीं कि कैंडिडेट को अपनी सुरक्षा सुरक्षा के साथ चार आदमी के साथ वो जा सकते हैं। हम गांव में हर आदमी से मिल सकते हैं।
आइए आइए ना, हम दिगरी चौक के आगे हैं।
तो सुना आपने pappu yadav को, समर्थकों के साथ बैठ गए हैं धरना प्रदर्शन पर, सड़क पर ही बैठ गए हैं, आवागमन बाधित है, लेकिन pappu yadav बैठे हुए हैं सड़क पर। उनका आरोप है कि बिना मजिस्ट्रेट डीएसपी अभिजीत सिंह ने अपने पावर का दुरुपयोग करते हुए पहले मेरे साथ बदतमीजी की, फिर मुझे गाड़ी से बाहर निकाला। इस बीच ग्रामीणों को सूचना हुई तो धीरे धीरे लोग आने लगे और हम लोग सड़क पर बैठे। pappu yadav यहीं नहीं रुके, उनका कहना है कि फिर बदतमीज डीएसपी ने फोन कर मजिस्ट्रेट मैडम को बुलाया, उन्होंने मेरी गाड़ी की पूरी तलाशी ली, इसमें मेरा निजी सामान था, सब खाली करवाकर उन्होंने मेरी गाड़ी जब्त की। pappu yadav ने कहा कि ध्यान रहे, तलाशी में उन्हें कुछ नहीं मिला है, अगर बाद में जाकर कोई साजिश होती है तो इसकी जिम्मेवारी डीएसपी अभिजीत सिंह की होगी। मीडिया के साथियों ने भी मेरी गाड़ी की जांच को कवर किया है, जिससे कुछ भी नहीं मिला है। कोढ़ा समेत पूर्णिया लोकसभा की जनता से बस यही कहना चाहता हूं कि आप देख लीजिए किस तरह मेरे खिलाफ साजिश में नेता से लेकर प्रशासन की भूमिका है, इसका न्याय अब कल आप ही करेंगे। पूर्णिया में शुक्रवार यानी कल मतदान होना है, लेकिन उससे ठीक एक दिन पहले पूर्णिया में सियासी बवाल खड़ा हो गया है। pappu yadav की गाड़ी से पचास हजार रुपए बरामद हुए हैं, जिसके बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए उन्हें गाड़ी से उतार दिया है। साथ ही चार गाड़ियों को जब्त भी कर लिया है, जिसके बाद pappu yadav अपने समर्थकों के साथ सड़क पर ही धरने पर बैठ गए हैं। पूर्णिया लोकसभा सीट से निर्दलीय प्रत्याशी pappu yadav को पुलिस ने कोढ़ा के दिगरी चौक पर रोका है, जहां वे समर्थकों के साथ बीच सड़क पर धरने पर बैठ गए हैं। उनके समर्थक लगातार पुलिस के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं। इस पूरे मामले पर एसपी का कहना है कि pappu yadav बगैर अनुमति के चुनाव क्षेत्र में गाड़ी से भ्रमण कर रहे थे, इसीलिए उनके खिलाफ कार्रवाई की गई है। प्रशासन का कहना है कि pappu yadav आचार संहिता का पालन नहीं करते हुए चुनाव प्रचार कर रहे थे, लेकिन pappu yadav का कहना है कि वह अपने समर्थकों के साथ मिलने पहुंचे थे। इस दौरान प्रशासन ने उनके साथ गलत बर्ताव किया है, जिस कारण वह दिगरी चौक पर सड़क पर बैठकर प्रदर्शन कर रहे हैं। pappu yadav ने सदर डीएसपी अभिजीत सिंह पर साजिश कर हत्या करने का गंभीर आरोप लगाया है। फिलहाल प्रदर्शन जारी है और समर्थकों की भीड़ उमड़ पड़ी है। वहीं जिला प्रशासन के आला अधिकारी भी मौके पर पहुंच गए हैं। पूर्णिया लोकसभा सीट बिहार की अभी सबसे हॉट सीट बनी हुई है। pappu yadav के चुनावी मैदान में उतरने से यहां मुकाबला बेहद दिलचस्प हो गया है। pappu yadav निर्दलीय चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे हैं। आरजेडी ने इस सीट से Bima Bharti को टिकट दिया है। Bima Bharti कुछ पहले, कुछ दिन पहले ही जेडीयू छोड़कर आरजेडी में शामिल हुई थी। वहीं जेडीयू ने संतोष कुमार कुशवाहा को टिकट दिया है। संतोष कुमार कुशवाहा ने ही पिछले लोकसभा चुनाव में जीत दर्ज की थी।
तो Bima Bharti, Pappu Yadav दोनों मुश्किल में फंसे हैं। Bima Bharti तो कैश कांड में फंसी हुई है, लेकिन Pappu Yadav जो कि आचार संहिता का उल्लंघन का मामला है उनके खिलाफ, लेकिन Pappu Yadav जो जाने जाते हैं जिस चीज़ के लिए आक्रामक राजनीति करते हैं, सड़कों पर दिखाई देते हैं, वही नज़र भी आ रहा है। Pappu Yadav सड़क पर बैठ गए अपने समर्थकों के साथ और धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं और उनके समर्थक पुलिस और प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी कर रही है। देखिए अब कल वोटिंग है, क्या होता है, पूर्णिया की जनता किसको अपना सांसद चुनती है, ये भी देखना बड़ा दिलचस्प होगा। फिलहाल के लिए इतना ही, तमाम अपडेट्स आपको देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।